जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं Asardar Totke. घर के आटे में चुपचाप डाल दे ये चीजें, पैसों की होगी ऐसी बारिश कि आप संभाल नहीं पाएंगे। दोस्तों, कई परिवारों में लोग अक्सर ये शिकायत करते हैं कि घर के सदस्य जितना कमाते हैं उससे कभी पूरा नहीं पड़ता। इतना कमाने के बावजूद भी उन्हें तंगहाल जीवन ही व्यतीत करना पड़ता है। वैसे आज हम आपको एक ऐसा चमत्कारिक उपाय बताने वाले हैं जिससे आपकी ये सभी शिकायत हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। आपको बता दें कि हम आपको आज की इस वीडियो में तुलसी का एक ऐसा चमत्कारिक रामबाण उपाय बताने वाले हैं जिसे आजमाने के बाद आपको कभी जीवन में आर्थिक तंगी का सामना नहीं करना पड़ेगा और आपके सभी तरह के बिगड़े काम भी बन जाएंगे। दोस्तों, इस उपाय को करना जितना आसान है, इसका असर भी उतनी ही तेजी से दिखता है। इसके अलावा यह उपाय आर्थिक तंगी तो दूर करेगा ही और साथ ही परिवार के सदस्यों में हो रहे ग्रह क्लेश को भी समाप्त करेगा। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं कि आखिर यह चमत्कारिक उपाय है क्या। उपाय, इस उपाय के अनुसार शनिवार को आटा पिसवाने के लिए जाते समय थोड़े से गेहूं में 100 ग्राम काले चने और 11 पत्ते तुलसी और 2 दाने केसर के मिला दें। फिर इसे बाकी गेहूं में मिलाकर पिसवा लें। इसके अलावा आप आटा पिसवाने शनिवार के दिन ही जाएं। इस उपाय का असर आपको बहुत जल्दी दिखाई देगा। इसके अतिरिक्त शनिवार को काले कुत्ते को सरसों के तेल से चुपड़ी रोटी खिलाने से भी घर में धन की वृद्धि होती है। वहीं तुलसी के पौधे पर हर रोज सुबह और शाम दीपक जलाने से भी व्यक्ति की सभी तरह की मनोकामनाएं पूरी होती हैं। इसके अलावा शनिवार को पीपल के पेड़ में देसी घी का दीपक जलाने से व्यक्ति की सभी तरह की इच्छाएं पूरी होती हैं। तो दोस्तों, आप भी शनिवार के दिन इस उपाय को अपनाएं और अपनी सभी तरह की मनचाही इच्छाओं को पूरा करें। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।